Hello friends, welcome to PS Corner. और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ One Nation One Fertilizer Scheme. इसके बारे में कुछ कुछ चीज़ें जानते हैं जो इम्पॉर्टेंट हैं। सबसे पहले तो उस परियोजना का नाम जानते हैं जिसके अंदर One Nation One Fertilizer जो स्कीम है उसे लॉन्च किया गया है। उसका नाम है प्रधानमंत्री भारतीय जन उर्वरक परियोजना। ठीक है, नेशनल लेवल की स्कीम है। प्रधानमंत्री जिस भी स्कीम के ना, नाम के आगे जुड़ा रहता है वो सेंट्रल लेवल की होती है, और मुख्यमंत्री अगर जुड़ा रहता है तो वो राज्य स्तर की होती है। तो ये केंद्र सरकार की है प्रधानमंत्री भारतीय जन उर्वरक परियोजना, और इसे लॉन्च किया गया था 18 अक्टूबर 2022 को। इसके अंतर्गत भारत में जितने भी प्रकार के उर्वरकों का, फर्टिलाइज़र्स का उत्पादन किया जा रहा है, चाहे उसे कोई भी कंपनी करे, उसकी ब्रांड का नाम होगा भारत, जिससे कि जो किसान हैं उसके अंदर कन्फ्यूजन की स्थिति ना रहे कि वो कौन सा फर्टिलाइज़र इस्तेमाल करे, और उससे जो फर्टिलाइज़र्स हैं, उर्वरक हैं, उनकी एक स्टैंडर्ड, उनका एक मानक भी तय किया जा सकेगा। तो स्टैंडर्डाइज कर देंगे, ब्रांड का नाम रहेगा भारत, ये याद रखने वाली बात है। लॉन्च किया था 18 अक्टूबर 2022 को। इसके अंदर जो फर्टिलाइज़र सब्सिडी है, उर्वरकों पर दी जाने वाली सब्सिडी को भी 25% तक बढ़ा दिया गया है। अब जितने भी तरह के उर्वरक आते हैं, जैसे कि मान लीजिए हम आता है D A P, di ammonium phosphate, तो उसका नाम होगा Bharat D A P, Bharat di ammonium phosphate के नाम से वो मिलेगा। अगर हम खरीदने जाएंगे नाइट्रोजन, फास्फोरस या पोटाश, जिसे हम एन पी के बोलते हैं, तो उसका नाम होगा भारत एन पी के, भारत यूरिया। या पोटाश खरीदने जा रहे हैं तो म्यूरिएट ऑफ पोटाश, तो भारत म्यूरिएट ऑफ पोटाश या भारत M O P, Bharat D A P। इस तरीके से जितने भी, मेनली तो तीन हैं, डी ए पी तो भारत D A P, M O, M O P या भारत एम ओ पी, और इसके अलावा एन पी के तो भारत एन पी के। तो तीन तरह के उत्पाद इसके अंतर्गत जो है लॉन्च किए गए हैं। इंपॉर्टेंट स्कीम है, इसे ध्यान रखेंगे। ब्रांड का नाम रहेगा Bharat. Thank you, bye bye.